वीडियो को लाइक ज़रूर करना, एक कमेंट ज़रूर ठोक देना, क्योंकि आज ठोक ठोक के ना ये हथौड़ी इस प्रोजेक्टर को मैंने खोला है। वैसे मेरा मूड था इसका टेयर डाउन करने का, लेकिन खुल ही नहीं रहा था तो बजा दी इस पर हथौड़ी। वैसे वो सब ऑफ कैमरा हुआ है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हथौड़ा क्यों रखा था? हथौड़ा मैंने रखा था, मैंने क्या किया, क्योंकि इसके अंदर लंबा पेचकस था, मेरे पे बहुत सारे टूल्स हैं, बहुत सारे टूल्स हैं, काम नहीं कर रहा था, तो मैंने पेचकस को इस पर घिसा, नोकीला बनाया। उसके बाद में भी काम नहीं किया तो पेचकस रख के मुझे हथौड़ा बजाना पड़ा ऊपर से ऐसे। वो सारी चीज़ें ऑफ कैमरा हुई हैं क्योंकि मुझे इसे खोलना था, खुल ही नहीं रहा था। निशान पड़ गए हैं, देख रहे हो, कुछ निशान शायद पहले के भी हैं। फाइनली मैंने जब इसे उखाड़ा तो <laughs> पहले तो ये निकल के आ गया, ये फिक्स हो जाएगा। टूटा क्या क्या है वो देख लेते हैं। तो ये हिस्सा आप देख रहे हो, ये जलाया हुआ है, जो soldering iron वाली मैंने अभी आपको क्लिप दिखाई है, ये यहाँ से जलाया हुआ है। और सेंटर में जो स्क्रू था वो तो उखड़ ही गया, कोई दिक्कत नहीं हुई, बाकी के तो स्क्रू खुल गए थे। तो ऊपर जो है टच पैनल है, इसमें मैं देखना चाह रहा था कि मैंने देखिए आपको पहले बहुत सारे प्रोजेक्टर खोल के दिखाए हैं ना, full hd projector मैंने पहली बार खोला ये वाला, तो पार्ट्स देखना चाह रहा था, टियर डाउन करना चाह रहा था इस वीडियो का मैं, इस इसका मैं एक्चुअली में। तो मूड थोड़ा सा ऐसे ही हो गया यार, खुल ही नहीं रहा था। टच पैनल है, टच पैनल की वायर यहाँ पे है, तो वो कुछ इस तरीके से यहाँ से निकल जाती है। तो ये पूरा ऊपर की तरफ में जो है टच पैनल दे रखा है यहाँ पे। तो अभी जो वीडियो बन रही है ना, ये बिल्कुल अनएडिटेड वीडियो है, इसमें कुछ नहीं है, तो बिल्कुल लाइव कर रहा हूँ मैं यहाँ पे एक तरीके से। तो एक बार इसका पावर ऑन करते हैं। टच पैनल फ़िलहाल में हटा दिया है मैंने, बाद में लगाऊंगा एंड में। तो पावर ऑन करते हैं। प्रोजेक्टर का पूरा प्रोजेक्टर काम कैसे करता है वो देखने के लिए मैंने वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, तो वो आप वीडियो ज़रूर चेक कर लो, मेरे चैनल पे है। एक एक पार्ट मैंने खोल के दिखा रहा है कि क्या क्या होता है। जैसे कि यहाँ पे हीट सिंक है, ये पीसीबी लगी है जिसमें सारे के सारे पोर्ट्स हैं हमारे पीछे की तरफ, H D M I, U S B ports, ठीक है। पीछे I R sensor है तो रिमोट पीछे से ही काम करेगा। तो देखते हैं ऑन होता है कि नहीं होता है। काफ़ी नचाया इसने, ऑन हो गया है। ऑन होने के बाद में ये ग्लास वगैरह के बारे में मैं बता चुका हूँ अपने वीडियो में कि कौन सा पोलराइज ग्लास होता है, कौन कौन से ग्लासेस इसमें लगते हैं। ये है इसकी मेन यूनिट, तो वो आप यहाँ से देख सकते हो। इसमें बल्कि आपको दिख भी जाएगा नो सिग्नल लिखा हुआ अंदर की तरफ में, अगर आप ध्यान से देखोगे तो, क्योंकि हमने कोई इसको आउटपुट नहीं दे रखा है। तो प्रोजेक्टर अच्छे से काम कर रहा है। बेसिकली प्रोजेक्टर के अंदर डस्ट आ गई थी, और घर पे आप लोग मत खोलना प्रोजेक्टर। ये हीट सिंक के आगे फ़ैन लगा है, फ़ैन बड़े मज़े से काम कर रहा है। ये इसका स्पीकर है, तो स्पीकर यहाँ पे है इसका। स्पीकर एक बार खोल के चेक कर लेते हैं एक बार।
तो स्पीकर को चेक कर लेते हैं। तो ये वाला पेचकस था जो मैं ट्राई कर रहा था, इससे स्क्रूज खुल रहे हैं। मैंने इसको इतना नुकीला बना लिया था कि स्क्रूज इससे खुल रहे हैं, बट जो मेरे को तोड़ना पड़ा, उखाड़ना पड़ा, क्योंकि उस एरिया के जो स्क्रूज थे वो तो बिल्कुल खुल ही नहीं रहे थे। स्पीकर बॉक्स देख लेते हैं इसमें कौन सा, क्योंकि इसकी साउंड आती तो सही है। एक बार इसका स्पीकर बॉक्स देख लेते हैं कितने पेज लगे हैं इसमें। दो लगे हैं, तीन लगे हैं। यहाँ से थोड़ा कैमरा मुझे सेट करना पड़ेगा क्योंकि ये वीडियो बिल्कुल अनएडिटेड बना रहा हूँ मैं, यहाँ पे कोई एडिटिंग वगैरह कुछ है नहीं बेसिक। तो ये दो तीन स्क्रूज मैंने खोल दिए हैं। तो ये है जी इसका स्पीकर, छोटा सा उसी टाइप का स्पीकर है जैसे और प्रोजेक्टर्स में होता है, स्पीकर बॉक्स बना रहता है ये। तो ये इसका स्पीकर है। अब एक एक वायर खोल के फ़ायदा नहीं है इस समय, क्योंकि टेयर डाउन मैंने इसका जो करना था वो अलग तरीके से करना था। ये मेन यूनिट है जिसके अंदर सारे पोलराइज ग्लास वगैरह लगे रहते हैं। यहाँ पर ये इसका फ़ैन लगा, ये हीट सिंक लगी है। मुझे इसकी हीट सिंक ना बहुत अच्छी लगी, हीट सिंक इसकी बहुत बढ़िया। अगर आप ध्यान से देखें, थोड़ा सा मैं दिखाता हूँ आपको आगे करके। तो इसकी जो हीट सिंक है आप देखिए, हीट सिंक इसकी काफ़ी बढ़िया है यार, एकदम मतलब कॉपर की हीट सिंक एकदम जैसे होनी चाहिए ना, बिल्कुल ऐसे कोई चलता फिरता काम नहीं हो रखा है इसके अंदर। और इस प्रोजेक्टर की क्लैरिटी तो मैं दिखा ही चुका हूँ आपको, मैंने जब इसका review करके दिखाया था। तो अब टच पैनल इसका देख लेते हैं काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। एक बार इसको मैं जो है ऑफ कर देता हूँ, और ये रिबन वायर इसमें दे रखी है, तो इसको मुझे यहाँ पे लगाना पड़ेगा, ये इस एरिया में जहाँ से मैंने निकाली थी। ऐसे तो काम करेगी, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मैंने सिर्फ इसकी बॉडी को तोड़ा है, लेकिन क्योंकि इस पर हथौड़ा मारा था तो मुझे डर लग रहा था कि कहीं ऐसा ना हो उसका लेंस ख़राब हो जाए और बिल्कुल भी ये काम ना करे। और रिबन वायर भी इसकी बहुत छोटी सी है ना, तो दिक्कत भी है। एक बार इसको लॉक कर देते हैं इसी प्लेस पे। ये रिबन वायर लॉक हो गई है, और इसको हम ऑन करते हैं, देखते हैं लाइट आती है कि नहीं आती है इस पर। तो अभी तक तो कोई लाइट नहीं आई है इसमें, क्योंकि लाइट हमारे टच पैनल में आ जाती है। एक बार इसको रिमोट से ऑन करके देख लेते हैं, आइडिया हो जाएगा कि हमारा जो टच पैनल की केबल है वो ठीक से लगी ही भी है या नहीं लगी है। वायर तो नहीं हिली है इसकी, बिल्कुल देखना पड़ेगा मुझे, वायर ही हिल गई है इसकी। देखो अब इसका बिल्कुल ही पावर सप्लाई बिल्कुल ऐसा लग रहा है काम नहीं कर रही है, मुझे टेस्टर से एक बार इसे चेक करना पड़ेगा।
ओके, तो अभी तक ये projector काम कर रहा था, अब इसमें पावर आनी भी बंद हो चुकी है। हथौड़ों का असर लगता है हो गया है थोड़ा बहुत इस पर, बट मैं इसको फिक्स तो कर ही दूंगा। रिबन वायर इसकी ठीक से नहीं लगी है, एक बार इसको मैं लॉक कर देता हूँ। तो मैं कमी ढूंढता हूँ इसकी और मैं फिर से आता हूँ, देखता हूँ कमी क्या हुई है इसमें। कमी एक्चुअली में कुछ नहीं थी, कमी यही थी। ये थोड़ा सा अगर देखो, यहाँ देखो आप, दिख रहा है आपको लाइट चली गई और ये देखो लाइट आ गई। तो ये वाला एरिया जो है थोड़ा सा डैमेज हो चुका है, ये वाला एरिया। तो इसकी वजह से जो है हमारा projector कभी चल रहा है कभी और रुक रहा है, लेकिन मैंने इसको फिक्स कर दिया है। थोड़ा सा वहाँ पे मैंने रिबन वायर को ठीक से लगा दिया तो projector काम कर। अब टच पैनल देख लेते हैं, वाइब्रेशन की आवाज़ आ रही है, देखा, ठीक है। तो projector ऑन हो चुका है, projector ठीक से काम कर रहा है। बाकी अगर आपको इसका एक एक पार्ट बिल्कुल देखना है कि किस तरीके से इसके पार्ट में जो है चलते हैं, मतलब, मतलब पूरा बिल्कुल बिल्कुल एग्जैक्ट टियर्डाउन देखना है आपने एक full hd projector का, तो कमेंट्स में बताइएगा, मैं ऐसा वीडियो ज़रूर ले आऊँगा। लेकिन आज क्योंकि मेरा मूड बिल्कुल चेंज हो चुका है, मैं इसका टियर्डाउन करने के लिए बैठा था, सोचा था इसको पूरा क्लीन वीन करेंगे, लेकिन अब पूरा मूड चेंज हो चुका है क्योंकि इस पर हथौड़े बरस चुके हैं। तो BR Tech Films पे अगले वीडियो में मिलूंगा मैं आपको। अगर आपने इसका पूरा टियर्डाउन देखना है तो मुझे ज़रूर बताना। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, पहले तो मैं आप ये समझ लो कि आपने projector काम कैसे करता है वो वाली वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो आप मेरे चैनल पे जाओ, आपको वहाँ पे वो वाली वीडियो मिल जाएगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आप जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का मैं लिंक दे दूंगा। पिछले मैं बहुत बढ़िया बढ़िया Gadgets दिखा चुका हूँ, बहुत सारे Gadgets के वीडियो नहीं देखे तो देख लो, एक से एक स्पीकर्स दिखा चुका हूँ, मतलब बहुत बढ़िया बढ़िया चीज़ें दिखा चुका हूँ, वो वीडियो ज़रूर चेक कर लो। अब मेन बात पे आते हैं। अभी तो फिलहाल में मैं इसको बंद करके रख रहा हूँ क्योंकि ये स्पीकर अभी मैंने खोला है तो ऐसे कोई मुझे प्रॉब्लम नहीं होगी। ये यहाँ पे ये फिक्स हो जाएगा और ये वाला एरिया यहाँ पे मैंने फिक्स कर देना है। अगर आपने इसका पूरा टियर्डाउन देखना है, एक एक फंक्शन एक एक पार्ट निकाल के देखना है तो मुझे बता देना, तो मैं वो वीडियो आपके लिए जल्द लेके आ जाऊँगा, ठीक है। अब जो लोग मुझसे ये सवाल पूछते हैं ना कि projector के अंदर ब्लैक स्पॉट आ गया, तो ब्लैक स्पॉट के ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बना चुका हूँ। projector की सफाई कैसे करनी चाहिए, क्योंकि देखो अब यहाँ ग्लास है, मैं इस पर हाथ लगाऊंगा तो स्क्रैच आ जाएंगे तो दिक्कत हो जाएगी, तो वो ब्लैक स्पॉट वाले वीडियो में मैं दिखा चुका हूँ, तो वो वाले videos मैं कर चुका हूँ। नए projector के Reviews मैं लेके आऊँगा बिल्कुल, लेकिन मज़ा ही नहीं आ रहा, कुछ ऐसा कुछ दिख ही नहीं रहा मार्केट में कि कुछ बढ़िया हो, कुछ ज़बरदस्त हो। तो जैसे ही कुछ बढ़िया सा दिखेगा वो वीडियो आपको जल्द मिल जाएगी। अगले वीडियो में मिलता हूँ BR Tech Films पे कुछ और कमाल के Gadgets के साथ में।